rush hour एक फिल्म है जो उन्नीस सौ अट्ठानवे में रिलीज हुई थी और ब्रेट रैटनर द्वारा निर्देशित थी। फिल्म में jackie chan मुख्य निरीक्षक ली, एक हांगकांग पुलिस अधिकारी, और chris tucker जासूस जेम्स कार्टर, एक लॉस एंजल्स पुलिस अधिकारी के रूप में हैं। फिल्म हांगकांग में चीनी कौंसल हान झेन जी मा की बेटी के अपहरण के साथ शुरू होती है। अपहरणकर्ता फिरौती में 50 मिलियन डॉलर की मांग करते हैं, जो चीनी सरकार प्रदान नहीं कर सकती। जांच में सहायता के लिए मुख्य निरीक्षक ली, jackie chan को स्थानीय पुलिस के साथ काम करने के लिए हांगकांग से लॉस एंजल्स भेजा जाता है। लॉस एंजल्स में ली को जासूस जेम्स कार्टर, chris tucker से मिलवाया जाता है, जो शुरू में इस मामले में रुचि नहीं रखता है। हालांकि जब उसे पता चलता है कि अपहरणकर्ताओं ने ली के सिर पर एक लाख डॉलर का इनाम रखा है, तो वह इसमें शामिल होने का फैसला करता है। ली और कार्टर को भागीदारों के रूप में जोड़ा जाता है और उनके सांस्कृतिक मतभेदों और संघर्षपूर्ण व्यक्तित्वों के कारण उन्हें एक साथ काम करने में कठिनाई होती है। पूरी फिल्म के दौरान ली और कार्टर अपहरणकर्ताओं और लापता लड़की की तलाश करते हैं, अपनी बुद्धि पर भरोसा करते हैं और मामले को सुलझाने के लिए मनमुटाव करते हैं। रास्ते में वे कई संदिग्धों से मिलते हैं, जिसमें जुनताओ टॉम विल्किंसन भी शामिल है, जो अपहरण के पीछे एक प्रभावशाली अपराधी है। जैसा कि वे मामले की जांच करते हैं, ली और कार्टर को पता चलता है कि लड़की को बचाने और अपहरणकर्ताओं को पकड़ने के लिए उन्हें मिलकर काम करना होगा। अपने मतभेदों के बावजूद वे अंततः एक दोस्ती बनाते हैं। ली ने कार्टर को चीनी संस्कृति के बारे में पढ़ाया और कार्टर ने ली को अमेरिकी संस्कृति के बारे में पढ़ाया। फिल्म का चरमोत्कर्ष लॉस एंजल्स हवाई अड्डे पर होता है, जहां अपहरणकर्ता लड़की को ले गए हैं। एक उच्च दाम वाले एक्शन दृश्य में ली और कार्टर अपहरणकर्ताओं के साथ एक अंतिम प्रदर्शन में शामिल होते हैं, लड़की को बचाते हैं और अपहरणकर्ताओं को पकड़ते हैं। अंत में ली लड़की के साथ हांगकांग लौट जाता है, जबकि कार्टर लॉस एंजल्स में रहने का फैसला करता है। फिल्म ली और कार्टर के संपर्क में रहने का वादा करने के साथ समाप्त होती है और कार्टर ने कहा कि वह एक नया दोस्त बनाकर खुश है। कुल मिलाकर rush hour एक क्लासिक बड़ी कॉप मूवी है, जो एक मनोरंजक और यादगार फिल्म बनाने के लिए एक्शन, हास्य और सांस्कृतिक अंतर को जोड़ती है।
फिल्म एक व्यावसायिक सफलता थी, जिसने दुनिया भर में डॉलर 140 मिलियन से अधिक की कमाई की और इसने दो सीक्वल rush hour दो इंच 2001 और rush hour तीन इंच 2007 बनाए। फिल्म प्रशंसकों की पसंदीदा बनी हुई है और इसे व्यापक रूप से अब तक की सबसे अच्छी दोस्त पुलिस वाली फिल्मों में से एक माना जाता है।